हेलो दोस्तों, अंजना के चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आइए दोस्तों, आज मैं आप सबको एक हैरान कर देने वाली मोटिवेशनल स्टोरी सुनाना चाहती हूँ। दोस्तों, ये स्टोरी है मिथिलांचल बिहार में श्यामा माई मंदिर की, जो काली माता को समर्पित है। काली माता का ये मंदिर है। दोस्तों, आप सबको विश्वास नहीं होगा, पर जब साक्षात हो तो ना मानने की कोई वजह भी नहीं होती। यूँ तो दोस्तों, बिहार के मिथिलांचल का अलग ही राजनीतिक और धार्मिक महत्व है, पर दरभंगा में मौजूद श्यामा माई मंदिर के बारे में ज़्यादा लोग तो नहीं जानते, लेकिन जब आप इस मंदिर के दर्शन करेंगे तो आप सबको हैरान कर देने वाला और माँ श्यामा काली के प्रति आपकी आस्था और बढ़ जाएगी। किसी भी देवालय जैसी गरिमा लिए यह मंदिर विशाल मैदान के कोने में संन्यासी किसी तपस्या में लीन दिखता है। ऐसा लगता है कि कोई संन्यासी तप कर रहा है। दोस्तों, भक्तों के आगमन से ही इस मंदिर का मौन टूटता है। यहाँ के पुजारी कहते हैं दोस्तों कि यह मंदिर दरभंगा महाराज रामेश्वर सिंह के निधन पर जहाँ उनकी चिता जलाई गई थी, उसी स्थान पर 1933 में बनवाया गया था। दोस्तों, जिस जगह मंदिर बना है वहाँ दरभंगा राज परिवार का शमशान घाट था। महाराज के बेटे कामेश्वर सिंह ने मंदिर का निर्माण करवाया था। दोस्तों, यह मंदिर माँ काली को समर्पित है। इसे बनाने की बड़ी वजह महाराज रामेश्वर सिंह की माँ काली के प्रति अगाध निष्ठा होना था। उनके पुत्र ने पिता को श्रद्धांजलि के स्वरूप यह मंदिर बनवाया था और नाम पिता से जोड़कर रामेश्वरी श्यामा माई मंदिर रखा। दोस्तों, मंदिर के गर्भगृह में माँ काली की 10 फुट ऊंची भव्य प्रतिमा है। बताते हैं दोस्तों कि महाराज ने इसे पेरिस से बनवाया था। देवी के गले में हिंदी वर्णमाला के अक्षरों जितनी मुंडों की माला है। कारण यह है कि वर्णमाला सृष्टि का प्रतीक है। दोस्तों, यहाँ महाकाल और गणपति की भी मूर्तियाँ हैं। मिथिलांचल में एक मान्यता है दोस्तों कि शादी के एक साल बाद तक जो नव दंपति होते हैं वो शमशान घाट नहीं जा सकते, लेकिन इस मंदिर में सारे मांगलिक कार्यों के साथ ही शादियां भी होती हैं।
यहाँ के पुजारी बताते हैं दोस्तों कि श्यामा माई माँ सीता का ही रूप है। इस बात की व्याख्या महाराज रामेश्वर सिंह के सेवक लाल दास ने रामेश्वर चरित मिथिला रामायण में की है। इसका आधार वाल्मीकि रचित रामायण है। इसमें लिखा है दोस्तों कि रावण का वध होने के बाद सीता ने राम से कहा कि जो भी सहस्त्रानंद का वध करेगा, वही असली वीर होगा। यह सुनकर राम युद्ध के लिए निकल गए। युद्ध के दौरान दोस्त दो, दोस्तों सहस्त्रानंद का एक तीर राम भगवान को लगा। इस पर माता सीता को क्रोध आया और उनका रंग काला पड़ गया। सहस्त्रानंद का वध करने के बाद भी जब उनका क्रोध शांत नहीं हुआ तो भगवान शिव को आना पड़ा। भगवान के सीने पर पैर पड़ने से माता बेहद लज्जित हुई और उनकी जीभा बाहर आ गई। यही वजह है कि उन्हें यहाँ काली नहीं, श्यामा के नाम से जाना जाता है। नवरात्र में यहाँ मेला लगता है और भक्तों का तांता भी यहाँ आने जाने का लगा रहता है।